नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 38 इयर्स है और ये गल्फ में काम कर रहे हैं। इन्होंने लिखा है, अच्छी जॉब है पर मुझे लगता है डिज़ायर प्रोग्रेस नहीं है। आपकी जीवन भर प्रोग्रेस रहने वाली है। आपका मन का केवल एक कोना है जहां आपको लग रहा है, बाकी आप कंटिन्यू प्रोग्रेस करते रहोगे। मेरे पिता इंडिया में है और उनकी हेल्थ की चिंता रहती है। नेचुरल है, जिस व्यक्ति का जुपिटर माउंट छोटा होता है उसे परिवार से दूर रहना पड़ता है। मैंने कई वीडियो में कहा हुआ है, तो ये चीज़ आपके साथ भी हो रही है। फ्यूचर में इंडस्ट्रियल शेड या वर्कशॉप खुलनी है, पॉसिबल है, बहुत कुछ पॉसिबल है आपके हाथ में। सारी चीज़ें मैं बताऊंगा। स्किन प्रॉब्लम है, इसके बारे में भी बताऊंगा और आपसे इसके बारे में चर्चा भी हो चुकी है। सन आईएएस या आईआईटी में जान भेजने की इनकी इच्छा पूरी होगी। आपके व्यक्तिगत जीवन की सारी चीज़ें इससे पता चलेगी। सन के बारे में इससे पता नहीं चलता। पत्नी के हेल्थ की भी पत्नी के हाथ पर पता चलती है, आपके हाथ से नहीं पता चलेगा। घर खरीदने की कोशिश की पर पूरी नहीं हुई। हाँ, मैंने last year industrial office commercial office जरूर ली है। घर भी आएंगे, एक प्रॉपर्टी नहीं कई प्रॉपर्टी आपके हाथ में लिखी हुई है। मैं सारी जीवन रेखा पर आपको बताऊंगा। म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करता हूं, अच्छा रहेगा। आपका हाथ रियल में अच्छा है। म्यूचुअल फंड, हाँ, शेयर मार्केट में जब राहु रेखा काटेगी और आप गल्फ में रह रहे हो, उस पीरियड में आप खास ध्यान रखना। बाकी का जितना इन्वेस्टमेंट करना है, जहां करना है, सब कर सकते हो आप। आपके जीवन में जो जो चीज़ें दिख रही है उसके बारे में मैं डिस्कस करूंगा, उससे आपको काफ़ी कुछ पता चल जाएगा कि आपके हाथ में क्या खजाना छिपा हुआ है। ये जब रेखा बनती है तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। जिस व्यक्ति का हाथ इतना चौड़ाई भरा हो, ऐसे लोगों को रेगिस्तान में भी भेज दो, और ये रेगिस्तान में ही है, वहाँ से भी मीठा पानी निकाल के लाए, यानी इतने मेहनतू होते, कहने का मतलब। तो ये बेस्ट पार्ट है। अंगूठा काफ़ी अच्छा है तो पर्सनालिटी अच्छी होगी। फर्स्ट फेलाइन भी नुकीला है और सेकंड फेलाइन भी अच्छा है, तो लॉजिक के साथ, तथ्यों के साथ बात रखने में काफ़ी एक्सपर्ट होंगे। हाथ की उंगलियां छोटी है तो बहुत फास्ट निर्णय लेने वाले होते हैं और हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या भी ज़्यादा रहती है। सूर्य की उंगली बड़ी है तो व्यक्ति में हिम्मती स्वभाव रहता है और जुपिटर की उंगली जरा सा भी बैंड हो तो व्यक्ति में धार्मिक भावना होती है। अब यहाँ पर इतना अच्छा हाथ होकर केवल इस उंगली ने थोड़ा सा डिस्टर्बेंस लाया।
यानी डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में कमज़ोर होते। पर मनी मैनेजमेंट मुझे नहीं लगता ये कमज़ोर होंगे, क्योंकि बहुत बड़ा money triangle इनके हाथ में बना हुआ है। हाँ ठीक है, खर्च का पैमाना रहेगा, पर बहुत बड़ा money triangle है, तो मुझे नहीं लगता ये मनी प्रॉब्लम मैनेजमेंट में कमज़ोर होंगे। अब इनके क्लोजअप की ओर चलते हैं। अब बुध पर्वत पर अगर आपको एक सिंगल रेखा दिखे तो ये रेखा शो करती है व्यक्ति अचानक धन लाभ आता है, यानी ये रेखा होती है तो कभी ना कभी जीवन में ऐसा मौका आता है, ये शाइन करती है। और उस साइन में समझो एक एग्जाम्पल, अगर कोई व्यक्ति एक लाख रुपया कमा रहा है तो उस पीरियड में जब तक ये शाइन करेगी उस पीरियड में व्यक्ति दो लाख पाँच लाख पर मंथ कमाता है, यानी इस तरह का लाभ होता है। और बड़ी लाइन है तो जीवन के अंत तक ये अच्छे खासे समृद्ध बनते हैं। और जब आपका बुध पर्वत यहाँ से दबाओ तो व्यक्ति अपने मन की बात नहीं कर पाता, सौ वाक्य बोल देगा पर उसके मन में क्या है वो सामने ओपन नहीं कर पाता, चाहे परिवार में बैठा हो, चाहे बिजनेस के कार्य क्षेत्र की मीटिंग में बैठा हो। और ये पार्ट जब उभार रहता है तो व्यक्ति को नाम के प्रति ज़्यादा जिज्ञासा होती है, छोटा भी काम करेगा तो नाम के प्रति जिज्ञासा होती है। पर इनके हाथ में एक यश की साइन भी है, ये अच्छा खासा यश दिलाएगी इनको जीवन में, अभी भी मिला होगा, आगे भी मिलता रहेगा। इनके सन माउंट पर बहुत कुछ है, तो ये बेस्ट चीज़ है इनके हाथ में फेम की। एक यहाँ पर स्टार भी बना हुआ है, मैं दूसरे फोटोग्राफ से इनका उस पर दिखाऊंगा। एक रेखा यहाँ से कट करके आगे बढ़ रही है। और सन माउंट पर जब स्टार होता है और इतना बड़ा स्टार होता है तो व्यक्ति को नाम और दाम दोनों देता है। अभी इन्होंने इंडस्ट्रियल शेड की बात की, अब इनके हाथ में एक स्क्वायर यहाँ पर बहुत बड़ा दिख रहा है। ये बातें भले इंडस्ट्रियल शेड की कर रहे हो, पर मुझे इनके हाथ को देखकर लगता है ये कोई ना कोई इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करेंगे, क्योंकि यहाँ इंपोर्ट एक्सपोर्ट की लाइन भी है। इंपोर्ट एक्सपोर्टरों के हाथ में इस तरह की लाइन होती है और इतना बड़ा जब स्क्वायर किसी के हाथ में होता है तो फैला हुआ मल्टी सिटी का काम होता है, कई देशों में काम करता है व्यक्ति और अपनी आय से अधिक अच्छी तरह ये लोग रहते हैं। आसपास के लोगों को लगता है इनके जीवन में तो बल्ले बल्ले, और ये व्यक्ति को मल्टी मिलियनर भी बनाने में कैपेबल है, बड़ा स्क्वायर। तो ये लाभ इनको जीवन में है प्राप्त। मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन है, तो आप एक से अधिक प्रॉपर्टियाँ खरीदोगे या निर्माण करोगे। प्रॉपर्टी के योग तो आपके हाथ में भरपूर है। मैं एक एक करके सारी चीज़ों को दिखाऊंगा।
और यहाँ पर एक ट्रायंगल भी बन रहा है, यहाँ पर भी बन रहा है और यहाँ पर भी बन रहा है। और जब सन माउंट पर इतने अच्छे साइन हो तो हंड्रेड परसेंट व्यक्ति सक्सेसफुल रहता ही है। और आपने मेंशन भी किया है कि जॉब अच्छी है, पर डिज़ायर, अब डिज़ायर एक ऐसी चीज़ है कि हर व्यक्ति को लगता है कि मैं एक्स के जितना अमीर बनूं या वाई के जैसा, पर हर एक का अपना अपना लेवल होता है, उस हिसाब से आपका हाथ काफ़ी उत्तम है। यहाँ पर सूर्य से गुरु की ओर जाती रेखा है, प्लस फेट लाइन भी गुरु की ओर जा रही है। जब इस तरह की रेखाएँ होती है तो ये उच्च पद भी दिलाती है, बड़े-बड़े लोग इनके जीवन में संपर्क में आते हैं, ये कंडीशन भी होती है। बड़े लोगों से उठना बैठना भी इनका जीवन में कभी ना कभी पॉसिबल होगा या होता भी होगा तो मुझे जानकारी नहीं है। तो ये लाइन बेस्ट लाइन है इनके लिए। अब यहाँ पर देखिए विद्या रेखा कितनी बड़ी है, लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते होंगे बचपन से ही, और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी और ज़्यादा लोग पूछ पूछ कर काम करेंगे। बेसिक नॉलेज भरपूर रहता है। शनि पर्वत एकदम फ्लैट है तो आलस क्या होता है पता ही नहीं होता व्यक्ति को। और एक रेखा सूर्य पर्वत की ओर थोड़ी सी झुक रही है, एक रेखा और सूर्य पर्वत की ओर जा रही है, एक जुपिटर की ओर जा रही है। तो मल्टीपल इनकम के स्रोत आपके जीवन में क्रिएट होंगे। इस रेखा का मतलब है ससुराल पैसे वाला मिलता है या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है, पॉलिटिकल लाभ या सरकारी लाभ, और व्यक्ति चाहे खुद का काम करे या जॉब करे बड़े स्थान पर पहुंचता है। तो किसी को चारों लाभ मिलते, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक। अब आपका जुपिटर माउंट, मैं ये नहीं कहता कि आपको समस्या होगी, पर यह पारिवारिक समस्या वाला जुपिटर माउंट है। हाँ, एक क्रॉस आ जाता है तो पत्नी के साथ रिलेशन अच्छे होते हैं, पर सर में एक बार बचपन में जोर से लगा होना चाहिए और सर दर्द का प्रॉब्लम होना चाहिए, नहीं तो इस तरह का जुपिटर माउंट पारिवारिक और सांसारिक समस्याएं क्रिएट करता ही है किसी न किसी रूप से। मैं इसका उपाय दे दूंगा। और छोटा जुपिटर माउंट है तो आपको परिवार से दूर भी रखता है, और यहाँ पर क्रॉस तो बन ही रहा है, आपको हंड्रेड परसेंट सर में लगा ही होगा और सर दर्द का प्रॉब्लम रहता ही होगा। और ये स्क्वायर मुझे कहीं पर ऐसा लग नहीं रहा है कि ये कंप्लीट है। अगर ये कंप्लीट होता है तो व्यक्ति बहुत बड़े घर में रहने का सौभाग्य प्राप्त होता है। छत्तीस साल में अथॉरिटी पोजीशन, बत्तीस के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी लेता है, पर संकेत आपके क्लोजअप में भी नहीं आ रहे कि ये स्क्वायर कंप्लीट है। अगर ये कंप्लीट होगा तो ये सारे लाभ और बोलने के कार्य में व्यक्ति को महारत हासिल होती है।
एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, ये व्यक्ति को मल्टीपल इनकम के स्रोत क्रिएट करवाती है। अब मंगल की तरफ देखें तो मंगल एक व्यवस्थित मंगल है आपका, तो शरीर की एनर्जी अच्छी खासी रहेगी आपके जीवन में जीवन भर। भारी मंगल उससे भी अच्छा है, तो जब किसी से मिलोगे तो एनर्जी के साथ मिलोगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा। और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। चंद्र पर्वत थोड़ा सा यहाँ से दबा है, तो ऐसे लोगों को बात करने का शौक ज़्यादा रहता है। और यहाँ पर एक क्रॉस भी बन रहा है। सब कुछ होने के बावजूद भी इंसान को ऐसा लगता है मैं आज जहाँ पर हूँ वहाँ से नीचे तो नहीं गिर जाऊँगा, इस तरह का डर हमेशा बना रहता है। जब ये कंडीशन होती है तो मैं इसका उपाय दे दूंगा। और चंद्र पर्वत काफ़ी अच्छा उभार लिए हुए है, तो इनको पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तुएं अच्छी लगती है, विदेश से संबंध आता है जो आपका आ ही चुका है। सेकंड चीज, अच्छे परचेसर होते, वैल्यू फॉर मनी परचेस करते ये लोग, और रिफाइंड सोच होती है और नए नए काम करने का शौक होता है। दूसरा एडवांटेज, आपके हाथ में एक अच्छी सी बुध रेखा चलकर अप टू एंड तक, जब किसी के हाथ में इतनी अच्छी बुध रेखा हो तो हंड्रेड परसेंट या तो बड़ी कंपनी का करता धरता बनता है या अपने जीवन में खुद बड़ी कंपनी बनाता है। यह साइन भी है और ये बुध रेखा बहुत बड़ा खेल करती है व्यक्ति के जीवन में। और आपके हाथ में कंप्लीट money triangle बन रहा है। जब इतना अच्छा money triangle हो तो व्यक्ति का भंडार हमेशा भरा रहता है और इनकम के स्रोत अच्छे खासे क्रिएट होते हैं। और ये एक और बुध रेखा आपके हाथ में चल रही है, ये कभी-कभी एडिक्शन फीलिंग कराती है, यानी खालीपन का एहसास देती है। उस खालीपन को भरने के लिए कोई चाय पीता है, कोई कॉफ़ी पीता है, कोई धर्म का सहारा लेता है, कोई कामुकता का सहारा लेता है, कोई ना कोई व्यसन व्यक्ति के जीवन में रहता जरूर है उस खालीपन को भरने के लिए। एक लाइन आपके यहाँ पर भी चल रही है। अब ये लाइन बहुत बार ऐसे चलती है तो ये पेट से रिलेटेड इशू भी जीवन में हाजमे का प्रॉब्लम देती है। और बहुत बार ये लाइन जब हमारी धन रेखा को मिल जाती है तो ससुराल वालों का इन्फ्लुएंस भी जीवन में अच्छा खासा रहता है। या तो पेट खराब होगा आपका या ससुराल वालों का इन्फ्लुएंस आपके जीवन में ज़्यादा होगा। दो में से कोई एक चीज़ ये लाइन शो कर रही है। और यहाँ पर भी क्रॉस है, ये भी आपको नेगेटिव फीलिंग देता है।
अब चलते हैं आपके शुक्र पर्वत पर। शुक्र पर्वत पर जीवन रेखा पूरी घुमाव ले रही है। ये लोग पारिवारिक सोच वाले इंसान रहते हैं, परिवार के प्रत्येक व्यक्ति से टच रखने वाले लोग होते हैं। प्लस कहीं बाहर भी गए तो दो पाँच बार दस बार घर में फ़ोन करेंगे, इस तरह की मानसिकता इनके जीवन में रहती है। और शुक्र पर्वत भी अच्छा खासा है, और जब ये जीवन रेखा ऐसे घुमाव लेती है तो ये भी बहुत बड़ा एडवांटेज होता है, शुक्र की गति को बढ़ा देता है। अच्छे कपड़े पहनते हैं, अच्छी तरह से रहते हैं, जिनका शुक्र अच्छा रहता है, खुद का प्रेजेंटेशन अच्छा रहता है, कमाने में भी एक्सपर्ट रहते हैं और खर्चने में भी एक्सपर्ट रहते हैं। अब आपकी हृदय रेखा देखें तो पूरी जुपिटर से स्टार्ट हो रही है। और यहाँ पर फ्लट लाइन बनी है तो व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। और जब जुपिटर के पास पहुँच गई तो आदर्शवादी बनाती है व्यक्ति को, एक्सपेक्टेशन बढ़ाती है, उसके कारण परिवार में कभी-कभी टेंस क्रिएट होता है, बहुत बड़ा नहीं, हल्का फुल्का रहता है, पर हाथ के नीचे के लोगों से ज़्यादा काम ले पाते और ज़्यादा सफलता भी मिलती है और कंप्लीट भरोसे लायक इंसान बनाती है आपको। और हृदय रेखा देखे तो एक लाइन नीचे की तरफ चल रही है। ये लाइन व्यक्ति को हमेशा गुस्सा भरा रहता है दिमाग में, हमेशा। और ये लोगों के सामने निकाले गुस्सा तो सामाजिक व्यवस्था डिस्टर्ब होती है, और मन में रखे तो चर्म रोग होता है। और आपने चर्म रोग की बात भी की है, स्किन डिसीज़ की बात भी की है, तो स्किन डिसीज़ आप गुस्सा लोगों के सामने निकालते नहीं होंगे। तो दो ऑप्शन है, या तो लोगों के सामने गुस्सा निकालिए तो ये स्किन डिसीज़ आपका निकल जाएगा, या किसी कमरे में पैक होकर या किसी गार्डन में जाकर जिस व्यक्ति के ऊपर गुस्सा आता है उस पर रोज गुस्सा निकालिए, तो ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व होगा। नहीं तो 45-48 के आसपास एक दो साल के लिए बीमार भी पड़ोगे, क्योंकि इस तरह की रेखा व्यक्ति को दो साल बीमार भी रखती है। बाकी हृदय रेखा काफ़ी उत्तम है। जैसे जैसे जीवन आगे बढ़ेगा थोड़ी जिम्मेदारियां बढ़ेगी, पर इतनी भी कोई प्रॉब्लम वाली रेखा नहीं है। काफ़ी उत्तम हृदय रेखा है आपकी। mind line भी देखे तो दोनों के बीच में गैप है। ये जब गैप होता है तो ऐसे लोग जिद्दी होते हैं बहुत ज़्यादा, किसी के कंट्रोल में काम करना पसंद नहीं आता, पर अपनी जिम्मेदारियों से कभी भागते भी नहीं। ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट होता है।
और जुपिटर से शुरुआत होने वाली mind line जब होती है तो व्यक्ति महत्वाकांक्षी होता है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करता है। और इतनी बड़ी mind line हो किसी व्यक्ति के हाथ में तो ये हंड्रेड परसेंट सीधा दस मिनट भी खड़ा नहीं रह पाते होंगे। पीछे कमर की और कोई थोड़ा सा पेन होता होगा, बिना सपोर्ट के व्यक्ति बैठ नहीं पाता। तीसरी चीज़ होती है, बिना ज्ञान लिए नींद नहीं आती। अगर दो चार दिन ज्ञान लेने नहीं मिला तो बेचैनी, एक ड्रग एडिक्ट को जैसी फीलिंग होती है वैसी इनको फीलिंग आती है। रात को सोने के पहले या तो कोई टीवी में भी ज्ञान की चीज़ें देखेंगे, गूगल पे जाएंगे या यूट्यूब पे जाएंगे, कोई ना कोई ज्ञान लेने की या किताब पढ़ेंगे, कोई ना कोई ज्ञान लेने की कोशिश करता ही है और अपने बुद्धि के बल पर अच्छा खासा विकास करता है व्यक्ति अपने जीवन में। अब धन रेखा के लिए चलते जीवन रेखा के पहले, क्योंकि इनका क्लोजअप पर चलेंगे। ये जब इस तरह की धन रेखा होती है तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी होते हैं, बहुत ज़्यादा। कई लोगों को ये सरकारी लाभ भी दिलाती है और ज़्यादातर लोग महत्वाकांक्षी होते हैं। अब इनका क्लोजअप मेरे पास बहुत सुंदर क्लोजअप है, काफ़ी क्लियर, उसकी तरफ चलते हैं। अब जीवन रेखा पर देखें तो इनके उम्र लगभग 21 के आसपास एक बहुत बड़ी राहु रेखा ने कट किया था। इस पीरियड में काफ़ी संकटों का सामना इन्होंने किया होगा। उसके पहले ट्रायंगल बना है तो अच्छी खासी डिग्री भी प्राप्त की होगी। अब इसी राहु रेखा के पीरियड में बहुत सारे ऑफशूट भी चल रहे हैं, तो अच्छी खासी सफलताएं भी इनको मिली होगी। ये लगभग मिली होगी तेईस से लेकर अप टू छः साल, सात साल, चार सफलताएं स्टेप बाय स्टेप, चार सफलताएं इनको सात साल में मिली होगी। कोई प्रॉपर्टी भी खरीदी होगी या कोई और गेन हुआ होगा, कोई ना कोई गेन जीवन में हुआ होगा। फिर उसके बाद एक छोटी सी राहु रेखा ने चौबीस के आसपास काटा। उसके बाद एक बत्तीस के आसपास राहु रेखा काटी और यहाँ पर यात्रा भी शो कर रही है, यानी ये साल यात्रा वाला साल रहा होगा। उसके बाद चौंतीस के आसपास एक राहु रेखा ने काटा। एक राहु रेखा आपको उम्र फोर्टी के आसपास, थर्टी नाइन फोर्टी के आसपास काट रही है। आपने लास्ट ईयर प्रॉपर्टी खरीदी तो ये देखिए आपको जो डिज़ायर, आप जो बोल रहे हो, प्रोग्रेस नहीं होती, आपके जीवन रेखा पर यव साइन बनी हुई है। ये व्यक्ति को एक घोड़े को जैसे लगाम से बांधा जाता है, या तो व्यक्ति को शारीरिक प्रॉब्लम होता है यव साइन के कारण, तबीयत नरम गरम रहती है, या उससे जो कार्य करता है उसमें ऐसी फीलिंग आती है जैसे किसी ने लगाम से तान के रखा हो।
तो ये फीलिंग आपको आती होगी जो आपने मेंशन भी किया है। तो ये यव साइन के कारण आपके जीवन में है और ये लगभग अभी पूरी हो रही है, वर्तमान समय में ये पूरी हो रही है। और एक राहु रेखा ये हेवीली काट रही है, ये 40 के आसपास आपको ज़बरदस्त, और आप गल्फ में हो, आपको ज़बरदस्त पेन का सामना करना पड़ेगा, ज़बरदस्त, क्योंकि गल्फ में राहु रेखाओं का असर बहुत हैवी होता है। उसके बाद 45 के आसपास एक छोटी सी राहु रेखा काट रही है। उसके बाद फिफ्टी, फोर्टी फाइव के बाद ये एक हल्की सी रेखा यहाँ पर काट रही है 48 के आसपास, और उसके बाद ये लगभग काट रही है आपके 5 साल, यानी 53 के आसपास और एक 55 के आसपास। अब आपने प्रॉपर्टी का भी पूछा, तो ये 40 के पहले ये भी एक तरह का ऑफशूट ही माना जाता है। एक ये ट्रायंगल बना हुआ है और एक आध प्रॉपर्टी आप खरीदोगे 41 के पहले पहले, ये 41 के पहले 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 आप एक आध कोई ना कोई प्रॉपर्टी और खरीदोगे, क्योंकि ये ऑफशूट जा रहा है। उसके बाद मैं सारी लाइनें मिटाता हूँ। 42 तक में एक आध कोई और प्रॉपर्टी आप खरीदोगे। उसके बाद भी ये ट्रायंगल बन रहे और उसके बाद ये ट्रायंगल तो बहुत बड़ा बन रहा है। 54 तक आपको राहु रेखा परेशान करेगी, ये ट्रायंगल भी आपको प्रॉपर्टियाँ अच्छी खासी खरीदवाएगा और उसके बाद भी ये ट्रायंगल बना हुआ है। तो जीवन में विकास तो आपके जीवन में काफ़ी उत्तम रहेगा, कोई चिंता की जरूरत ही नहीं। प्रॉपर्टी के योग भरपूर आपके हाथ में। अब आपकी फेट लाइन को देखें तो यहाँ पर ये मोटी, ये यहाँ तक आपको लगभग 31 के आसपास कोई कट लगा होगा। उसके पहले लगभग 27 के आसपास आपको कोई 27-28 के आसपास कोई कट लगा होगा, आर्थिक नुकसान गया होगा। और ये लाइन मोटी थी तो इतनी प्रोग्रेस नहीं होती व्यक्ति की जीवन में जितना व्यक्ति चाहता है। उसके बाद ये रेखा पतली होते गई और ये घूम कर ये ऐसे जाकर ऊपर जा रही है और यहाँ पर एक कट आ रहा है। ये 38 में आपको कोई ना कोई आर्थिक नुकसान का आपने सामना किया होगा। ये रेखा कट कर रही है और एक ये नुकसान 40 के आसपास आपको जाएगा इसी रेखा के द्वारा, और एक रेखा और यहाँ से निकलकर आगे बढ़ रही है जो जुपिटर की ओर चल रही है। तो हो ना हो कोई ना कोई बिजनेस का प्लानिंग भी आप जीवन में कर रहे होंगे।
कोई ना कोई इन्वेस्टमेंट या बिजनेस का प्लानिंग कर रहे होंगे और ये रेखा यहाँ पर कट करेगी और ये भी पीरियड लगभग 44 के आसपास का होगा। एक 45, 46 के आसपास और एक रेखा निकल कर विदेश से धन प्राप्ति की ओर जा रही है और ये रेखा पूरी जुपिटर की ओर जा रही है। ये भी आपको अच्छी खासी प्रोग्रेस दिलाएगी। इस बीच में एक 51 में आपको कट लग रहा है, एक 54 में यहाँ पर कट है, एक यहाँ पर कट आपको 62 के आसपास है। ये इतने कट आपको आर्थिक नुकसान देंगे। और आपने जो कंस्ट्रक्शन की बात की, यहाँ पर कोई ना कोई बड़ा कंस्ट्रक्शन आपके जीवन में होगा 59 के आसपास से अप टू 6-7 साल तक बड़ा कंस्ट्रक्शन आपके जीवन में आप करोगे। और बहुत सारी रेखाएं बुढ़ापे तक कंटिन्यू इनकम आती रहेगी आपके पास। इनकम के मामले में कोई प्रॉब्लम नहीं। जो जो रुकावटें और जो जो चीज़ें बताई है उस पीरियड में आपको सामना करना पड़ेगा और बहुत सारी प्रॉपर्टियाँ भी खरीदोगे और खूब प्रोग्रेस वाला हाथ है ये, क्योंकि यश साइन भी है, स्टार भी है। जो स्टार मैं मेंशन कर रहा था ये देखिए यहाँ पर ये रेखा आई और यहाँ पर कट करके आगे बढ़ी, एक रेखा यहाँ जा रही है। ये थोड़ा सा डाइल्यूटेड स्टार है, एकदम कंप्लीट तो नहीं, तो 100% रिजल्ट तो नहीं मिलेगा, पर कम से कम 25% तो ये रिजल्ट देने में सक्षम है। हाँ, यही रेखा अगर इस तरह से काटती, यहाँ पर काटती, तो ये उत्तम तरीके का स्टार होता था, पर ये थोड़ी सी साइड से कट कर रही है तो फल थोड़ा सा कम हो जाता, पर फल मिलता जरूर है। बहुत सारी चीज़ें यश की ये भी लाइन है, तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है आपके जीवन में। तो काफ़ी उत्तम पाम है, खूब प्रोग्रेसिव पाम है। हाँ, रुकावटें हर एक के जीवन में आती है, आपके जीवन में भी आएगी। और 40 के आसपास आप गल्फ में रहोगे तो आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि बहुत बड़ी राहु रेखा उस पीरियड में काट रही है। तो आशा रखता हूँ आपके सभी प्रश्नों के जवाब आपको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।